हाय फ्रेंड्स, आप लोग अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं कि एक NotificationNo 39 बाई 2021 में ओपन कर रखा हूँ और यह जो नोटिफिकेशन है बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अब इसमें जो अमेंडमेंट हुआ है ये फाइनेंस बिल 2021 का चार सेक्शन, सेक्शन 108, सेक्शन 109 और सेक्शन 113 से लेके सेक्शन 122 तक का अमेंडमेंट किया गया है। अब ये जो सेक्शन आप देख रहे हो, सेक्शन 108, 109 एंड 113 टू 122, ये चारों सेक्शन फाइनेंस बिल 2021 के सेक्शन है। अब अगर हम बात करें कि सेक्शन 108 के थ्रू जीएसटी का कौन सा सेक्शन चेंज हुआ, तो सेक्शन 7 चेंज हुआ है और ये एप्लीकेबल कब से? फर्स्ट जनवरी 2022 से एप्लीकेबल कर दिया गया है। और सेक्शन 7 जो है अपना सीजीएसटी एक्ट 2017 का, वो आपको स्कोप ऑफ सप्लाई के बारे में बताता है, जिसमें न्यू सप्लाई एडिट किया गया है। अब सेक्शन 109, सेक्शन 109 जो है वो सीजीएसटी एक्ट का सेक्शन 16 को अमेंड किया है, कुछ इंसर्ट किया है, उसकी चर्चा मैं डिटेल से भी करूंगा इस वीडियो में। और सेक्शन 113 जो है वो सेक्शन 74 का जो पेनल्टी है उसके बारे में डिस्कस करता है। और सेक्शन 122 जो है वो शेड्यूल 2 को चेंज किया गया है। तो अभी हम बात करेंगे सेक्शन 109 के बारे में। तो मैं स्क्रीन पे आपको फाइनेंस बिल 2021 को ओपन किया हूं। यहाँ पे देखिए सेक्शन 109 फाइनेंस बिल 2021 क्या कहता है। यह कहता है in section 16 of the CGST act is sub section 2 after clause A the following clause shall be inserted namely. पहली बात तो अमेंडमेंट ऑफ सेक्शन 16, सेक्शन 16 में अमेंडमेंट किया गया है फाइनेंस बिल के सेक्शन 109 के थ्रू। इसमें कहा है कि 16, सेक्शन 16 का सबसेक्शन 2 के क्लॉज ए के बाद एक और नया क्लॉज इंसर्ट किया गया है, क्लॉज डबल ए। अब एक बार हम चलते हैं जो सेक्शन 16 क्या कहता है। देखिए सीजीएसटी एक्ट का जो सेक्शन 16 है वो आपको कहता है eligibility and conditions for taking ITC. यह आपको ये बताता है किस कंडीशन में आप ITC लेने के लिए एलिजिबल हैं। इसी में सेक्शन 16 का सबसेक्शन 2 और सेक्शन 16 के सबसेक्शन 2 में चार क्लॉज थे। पहला क्लॉज ए, क्लॉज ए कहता था कि आपकी जो पोजीशन है यानी कि आपके पास डेबिट नोट या इनवॉइस की कॉपी होनी चाहिए तभी आप ITC ले सकते हो। क्लॉज बी कहता है he has received the goods और सर्विसेज और बोथ। अगर रिसीवर गुड्स परचेज किया है या सर्विस लिया है तभी जाकर के वो ITC लेगा। और सी कहता है कि अगर सेलर ने अपना टैक्स जीएसटी का अमाउंट थ्री बी के थ्रू गवर्नमेंट को पेमेंट कर दिया गया है तभी आप ITC ले सकते हो। और डी कहता था he has furnished the return under section 39। तो ये चीज आपको चार क्लॉज थे, सेक्शन 16 सब सेक्शन 2 में चार क्लॉज थे। अब इसके बाद सेक्शन 16 के सब सेक्शन 2 में आपको क्लॉज ए के बाद एक और क्लॉज आ गया, वो क्लॉज आ गया डबल ए, ठीक है। तो डबल ए क्या कहता है फाइनेंस बिल में, एक बार पढ़ लेते हैं हम लोग। The details of the invoice और debit note refer to in clause A, मतलब क्लॉज ए में जो रेफर किया गया, क्लॉज ए में रेफर क्या किया गया कि आपके पास टैक्स इनवॉइस या डेबिट नोट होना चाहिए रजिस्टर्ड डीलर के थ्रू, ठीक है। Has been furnished by the supplier in the statement of outward supplies and such details have been communicated to the recipient of such invoice or debit note in the manner specified under section 37. सबसे पहली बात कहता है कि जो सप्लाई किया है वो सप्लाई सप्लायर के through statement of outward supplies में शो करना चाहिए, furnished by the supplier in the statement of outward supplies. Outward supplies का जो रिटर्न है वो कौन सा है, GSTR 1 है, यानी कि GSTR 1 file करना चाहिए। उसके बाद कहता है कि आपको कम्युनिकेटेड होना चाहिए एज पर सेक्शन 37। अब ये कम्युनिकेशन कैसे होता है डेबिट नोट के बारे में, इनवॉइस के बारे में आपको कैसे पता चलेगा, तो आपको टू बी में जो दिखेगा वही आप ले सकते हो। यानी कि आ, आपके पोर्टल पे टू बी में अगर नहीं दिख रहा है ना आई, ITC आप नहीं ले पाओगे अगर सप्लायर ने नहीं फाइल किया रिटर्न। यानी कि अगर आप समझो मेरी बात को तो यहाँ पे कहता है जो रूल 36 सब रूल 4 था वो अब खत्म हो गया है। सीजीएसटी रूल 2017 का रूल 36 सब रूल 4 अब नहीं रहा, क्योंकि वो कहता था 5% ITC लेने के लिए एक्स्ट्रा भी टर्नओवर का, मतलब टोटल ITC का। अब इस केस में पहले आपको याद होगा 20% था, फिर 10%, फिर 5%, और अब 1 जनवरी 2022 से इस चीज को खत्म कर दिया गया है। जितना टू बी में है उतना ही ITC आपको लेना पड़ेगा। क्लियर?
अब यहाँ ध्यान रखने की बात क्या है कि ये जब फ़र्स्ट जनवरी से अप्लीकेबल जब हो गया, जब ये फ़र्स्ट जनवरी से अप्लीकेबल हो गया तो अब आपके लिए क्या मुसीबत की बात हो गई? फ़र्स्ट जनवरी फ़र्स्ट जनवरी एक एक दो हज़ार बाईस, ठीक है? फ़र्स्ट जनवरी यही हुआ, एक एक दो हज़ार बाईस। अब दिसंबर 2021 का जो जीएसटी का रिटर्न थ्री बी आप फ़ाइल करोगे, वो कब करोगे? 20 जनवरी 2022 को। तो जनवरी तो आपका एक जनवरी से ही अप्लीकेबल हो चुका है ना। ये लॉ, ये जो सेक्शन इंसर्ट हुआ है क्लॉज सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 का क्लॉज डबल ए, ये तो अब कह चुका है कि जी फ़र्स्ट जनवरी से, तो दिसंबर वाला जो रिटर्न आप फ़ाइल करोगे ना, वहाँ ध्यान रखना जितना GSTR 2B में आया है ITC उतना ही आपको लेना है। क्लियर? तो इस वीडियो को मैं यहाँ खत्म करता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको क्लियर हो गई होगी सारी पॉइंट। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं एक और बोलता हूँ वीडियो को खत्म करने से पहले, वो क्या है? वो ये है कि आपको रिकंसिलेशन पे ध्यान देना है। अब आपका एक सवाल होगा कि सर जब रिकंसिलेशन हम क्या करेंगे, जब टू बी में जितना डाटा आया है उतना ही तो लेना है, मैं तो रिको क्यों करें? तो मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे लाल, रिको इसलिए आपको करना पड़ेगा कि सपोज़ आपने माल तो परचेज कर लिया और आपने ITC भी अपने बुक में ले लिया, अब पार्टी ने क्या किया, जो आपका सप्लायर है उसने रिटर्न फ़ाइल नहीं किया। अब टू बी में मिसमैच होगा आपके बुक से और वहाँ, तो आपको अब फिर चेक करना पड़ेगा दोनों में कि ऐसा कौन सा मैंने एक्स्ट्रा ज़्यादा ले लिया। आप ज़्यादा ले रहे हो ना बुक पोर्टल से, टू बी से, तो इस केस में आपको रिकंसिलेशन करना है। और आपका अब काम बढ़ गया कि अब सप्लायर को पूरा फॉलोअप करना पड़ेगा कि भैया मुझे बता कहाँ है, क्यों नहीं बिल अपलोड हुआ। रिटर्न लेट फ़ाइल करने से भी आपको दिक्कतें, ये सारी तरह की दिक्कतें आपके साथ हो जाएगी। तो ये आपको इंपॉर्टेंट रूप से ध्यान रखना है। सप्लायर को फॉलोअप अब आपका बढ़ गया, बिज़नेस करना थोड़ा सा टफ हो गया। तो चलिए इस वीडियो का मैं खत्म करता हूँ। Thank you, bye bye.